हेलो स्टूडेंट, मैं Niyaz Ahmad Khan, D A V public school C C L Giridih. Last video में हम लोग refraction पढ़ना शुरू किए थे और refraction में हम लोग lens तक आए थे। Lens के कुछ पार्ट हमने पढ़े थे, लेकिन हम सुविधा के लिए, ताकि सारे बच्चे जो पिछले वीडियो को नहीं देख पाए थे वो इस वीडियो में जान जाए, और इसलिए हम इसको lens से शुरू करते हैं। Lens, what is a lens? A transparent medium bounded by two surfaces, at least one surface curved. यानी एक ऐसे मीडियम को ग्लास से उसको बाउंड कर देना जो ट्रांसपेरेंट है, जिससे होकर लाइट पास हो सकती है। एयर भी ट्रांसपेरेंट मीडियम है, एयर को भी हम लोग lens बना सकते हैं, लेकिन रिस्ट्रिक्शन ये है कि उस वो lens तभी वर्क करेगा जब हम उसको अदर देन किसी आ, दूसरे मीडियम में लेके चले जाते हैं। अगर हम एयर में ही रखते हैं और एयर को ही इंक्लोज करते हैं तो वो lens की तरह बिहेव नहीं करेगा। तो एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम सिलेक्ट करना है जो अदर देन एयर हो, क्योंकि जनरली हम लोग एयर में ही रहते हैं और एयर में ही अपने सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो lens हम एयर से नहीं बना सकते। लेकिन अगर हम अंडर वाटर या किसी दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में अगर हम लोग lens बनाना चाहें तो वहाँ हम एयर से एक lens बना सकते हैं। तो lens का डेफिनेशन है एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम को इनक्लोज करना कर्व्ड सरफेस से। सपोज that ये एक मैं यहाँ पे ग्लास है या वाटर है या फिर अदर कोई मटेरियल है अदर देन एयर, उसको हमने ग्लास सरफेसेस से दो साइड से इंक्लोज कर दिया है, तो ये जो फॉर्म करेगा ये lens कहलाएगा। At least one surface curve. ध्यान रहे कि refraction होने के लिए, lens से होकर refraction होने के लिए, लाइट को बेंड होने के लिए वो जो सरफेसेस है वो सरफेस एक कम से कम बेंड हो, दूसरा आप प्लेन ले सकते हो। तो आप इस तरह से बहुत तरह के lens बना सकते हैं, लेकिन आ, आ, यहाँ हम लोग कुछ ही डिस्कस करने वाले हैं। जैसे ये एक है, इसमें एक सरफेस कर्व लिए हैं और एक प्लेन लिए हैं, ये प्लेनो concave lens कहलाएगा। यहाँ पे भी हमने कर्व सरफेस लिया है, यहाँ एक अदर मटेरियल मीडियम है जो ट्रांसपेरेंट है और एक प्लेन सरफेस लिया है, ये प्लेनो convex lens है। और यहाँ पे ये दोनों सरफेस कर्व्ड है, दोनों सरफेस कर्व्ड है एक दूसरे की तरफ इस तरह से, तो ये convex lens फॉर्म करता है। और अगर दोनों सरफेसेस का बल्ज साइड फेसिंग है एक दूसरे का और वो मीडियम को इंक्लोज करता है तो उसको हम लोग concave lens कहते हैं। अब convex lens में भी आ, कुछ चीजें हैं जो हमको जाननी होगी। जैसे convex lens, इसका ये सरफेस और ये सरफेस किसी अलग अलग दो गोले से भी ले सकते हैं। अगर दो अलग अलग गोले से लेते हैं और रेडियस अलग हो जाता है, तो रेडियस अलग होने के केस में इन दोनों साइड का, इस फेस का focal length और इस फेस का focal length डिफरेंट हो जाएगा। तो ऐसे केस में हम इसको बाईफोकल convex lens कहेंगे। दूसरा, कनकेव में भी ठीक उसी तरह के अगर दोनों सरफेसेस दो अलग अलग स्फीयर से सिलेक्ट किए, स्फीयर ग्लास स्फीयर का कटिंग लेकर के हमने सिलेक्ट किया और दोनों का रेडियस अलग है, तो दोनों का focus अलग, focal length अलग हो जाएगा, और focal length जब अलग हो जाएगा तो ये बाय concave lens कहलाएगा। लेकिन अब यहाँ पे अगर हम दोनों सरफेसेस सेम स्फीयर से कट करते हैं और दोनों का रेडियस सेम होता है, यानी दोनों का focal length सेम हो जाता है, तो ऐसे केस में हम इसको बोलते हैं डबल convex lens या डबल concave lens. अब इस lens के कुछ टर्म्स हैं जो हमको जानना है। सबसे पहले lens के जो सबसे मिडिल पार्ट होगा, यानी सेंट्रल पार्ट, एकदम बीच वाला, जैसे इस फेस का एक सेंट्रल पार्ट था, हम लोगों ने मिरर में देखा था, उसको पोल कहते हैं, और फिर इसका भी एक सेंट्रल पार्ट होगा जो पोल होगा, और इन दोनों पोल्स के बीच में, इन दोनों पोल्स के बीच में जो बीच वाला पॉइंट आएगा, that point is called optical centre. Optical centre. तो optical centre is the centre of mass of the lens, ये आप कह सकते हैं सबसे सेंट्रल पॉइंट है। अगर आपको सेंटर ऑफ मास में दिक्कत है तो आप इतना जान लीजिए कि एकदम ये वो पॉइंट है जहां से इसको आप बैलेंस कर सकते हो, तो optical centre. दूसरा आपको देखना है कि इसमें रेडियस कितनी, तो आप देख सकते हैं कि ये फेस एक अलग रेडियस से, अलग स्फीयर से सिलेक्ट किया गया है, और ये फेस, ये सरफेस एक अलग स्फीयर से लिया गया है। तो इस इस सरफेस के लिए इधर वाले स्फीयर का एक सेंटर इसका centre of curvature कहलाएगा, इसका centre of curvature कहलाएगा, हम इसको मान लेते हैं सी टू। और इस सरफेस के लिए इधर वाला स्फीयर है उसका जो सेंटर आएगा वो इसका centre of curvature कहलाएगा, हम इसको लेते हैं सी वन। Optical Centre को आप ओ सी डिनोट करेंगे। Lens में एक Optical Centre और दो centre of curvature होते हैं, दो centre of curvature, दो centre of curvature होते हैं, क्योंकि दोनों सरफेसेस इसके दोनों बाउंड्रीज जो हैं दो अलग अलग स्फीयर से लिए और दोनों किसी ना किसी स्फीयर का पार्ट है, तो उस स्फीयर का पार्ट, उस स्फीयर का सेंटर ऑफ कर्वे सेंटर इसका centre of curvature कहलाता है। नेक्स्ट, यहाँ भी आप देख सकते हैं कि इसका ये सरफेस एक स्फीयर से लिया गया है और यहाँ भी ये एक अलग स्फीयर से लिया गया है, तो इस इस सरफेस के लिए इसका सेंटर, इस गोले का सेंटर, इस स्फीयर का सेंटर ही centre of curvature कहलाएगा। हम इसको सी टू नाम देते हैं। और इधर वाला जो सरफेस है, इसका जो गोला है, इसका जो स्फीयर है, उसको हम लोग सी वन नाम देते हैं। और जो सेंट्रल पॉइंट है उसको हम लोग बोलते हैं Optical Centre. तो हम लोगों ने दो चीज देख लिया, एक Optical Centre और दूसरा centre of curvature. तो lens के दो centre of curvature होते हैं आपके पास यहाँ है, convex lens के भी दो और concave lens के भी दो। अब principle axis, तो वो इमेजिनरी लाइन जो दोनों centre of curvature और Optical Centre से होके जाएगा वो उसका principle axis कहलाएगा। जैसे ये ये लाइन, ये एक वर्चुअल लाइन है, ये आपको lens में दिखेगा नहीं, लेकिन ये आपका प्रेजेंट है, वो वर्चुअली प्रेजेंट है। ये हो गया इसका principal axis. So what is the definition of principal axis? It is the uh, virtual line that crosses, that joins the two center of curvature or that crosses through center of curvature and optical center. Optical center से होके जाता है। यहाँ भी आप दोनों centre of curvature और optical centre से मिलाते हुए एक इमेजिनरी लाइन जो ड्रॉ करेंगे, ये इसका optical centre कहलाएगा, सॉरी principle axis कहलाएगा। तो आपके पास तीसरा चीज था principle axis, क्लियर है। नेक्स्ट अब हम लोग आते हैं कि radius of curvature, radius of curvature, radius of curvature. तो radius of curvature में आप देख सकते हैं कि इस इस फेस का, इस सरफेस का, ये स्फीयर से लिया गया, तो इसका जो रेडियस आएगा वो इसका radius of curvature कहलाएगा, और इस सरफेस के लिए ये radius of curvature होगा। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये लेंसेज हम लोग जो डील करेंगे class tenth स्टैंडर्ड में, वो थिन lens में डील करेंगे। तो थिन lens होने का मतलब है कि ये इतना पतला है कि ये डिस्टेंस इसके सरफेस से यहाँ तक हो या Optical Centre से यहाँ तक, लगभग ये इतना ही आता है। और इसके लिए भी वही है कि ये lens काफ़ी पतला है तो ये डिस्टेंस उतना मैटर नहीं करता है। तो ऐसे केसेस में हम इसको Optical Centre से ही डिस्टेंस को मेजर करते हैं। तो हम लोगों को ये डिफाइन करना आसान हो जाता है कि what is the what is the radius of curvature? It is the distance uh, of the uh, center of curvature from the optical center. Similarly, इस फेस के लिए radius of curvature यहाँ से यहाँ तक होना था, बट lens थिन है तो हम इसको यहाँ से यहाँ तक ही मान सकते हैं, और इस केस में भी यहाँ से यहाँ तक। But actually radius of curvature इस सरफेस के लिए इतना है और इस सरफेस के लिए इतना है, लेकिन इसको थिन मानते हुए इस इस डिस्टेंस को हम लोग नेग्लिजिबल मानते हैं। तो जो हम यहाँ से मान रहे थे उसको हम यहीं से मानते हैं। तो ये आर वन इसके लिए भी हो गया और इसके लिए भी are to हो गया। अब क्या ये आर वन और are to होता है? तो अगर दोनों सरफेसेस, हमने कहा कि अगर ये बायफोकल lens है, यानी कि अगर ये अलग किसी अलग अलग स्फीयर से लिया गया है तो रेडियस अलग अलग है, तब ये बायफोकल lens केस में ये अलग हो सकता है। लेकिन अगर हम लोग डबल कनकेव या डबल कन्वेक्स की बात करते हैं तो वैसे केसेस में आर वन और are to बराबर होता है, तो हम इसको सिंपली are से डिनोट कर देंगे। क्योंकि इसके लिए दोनों फेस सेम स्फीयर से कटेंगे, एक इधर पार्ट हो गया, एक इधर वाला पार्ट ऐसे रखते हैं कनकेव बना लेंगे, ऐसे रख देते हैं तो कन्वेक्स बना लेंगे, तो आर और आर बराबर हो जाएगा। नेक्स्ट है focal length, focus and focal length. तो focal length और focus को समझने के लिए सबसे पहले हमें एक ड्राइंग को समझना पड़ेगा और उस ड्राइंग को बड़ा केयरफुली आप लोग देख लीजिए कि वो कैसे होता है। सपोज that हमारे पास एक convex lens है। आप जानते हैं कि इस स्फीयर का सेंटर यहाँ है, इस सरफेस का centre of curvature यहाँ है और इस सरफेस का centre of curvature यहाँ है, सी। ये Optical Centre है। पहले आप refraction को समझ लीजिए, उसके बाद हम आगे डिटेल में जाएंगे कुछ चीजें। अब principle axis ड्रॉ करते हैं। अगर हम ये मीडियम डेंसर मीडियम होगा, सपोज that ये रेयरर है और ये डेंसर है, और एक लाइट यहाँ से आके एक रे इस पे इंसिडेंट होता है, तो हमको सबसे पहले इसको इस तरह से मोड़ना है कि ये लॉज ऑफ refraction को फॉलो करे। तो यहाँ पे आपको एक नॉर्मल की जरूरत पड़ेगी, तो नॉर्मल यहाँ हो गया, सी से होके जो जाता है लाइन, हमने जब हम जब मिरर पढ़ रहे थे तो हम बताए थे कि सेंटर से जाने वाली कोई भी लाइन वो सरफेस पे, कर्व सरफेस पे नॉर्मल होता है, तो this is the normal. अब यहाँ पे चूंकि ये रेयरर से डेंसर इंटर कर रहा है, हमने मान लिया था कि this medium is rarer and this medium is denser, तो इसको नॉर्मल की तरफ मुड़ना है, तो ये नॉर्मल की तरफ मुड़ गया। एक दूसरा कि जब अब ये जब इस इंटरफेस पे जाएगा तो अब केस है ये डेंसर से रेयरर की तरफ जाता हुआ लगेगा, तो यहाँ जब जाएंगे तो यहाँ भी लॉज ऑफ refraction को फॉलो करेंगे, और लॉज ऑफ refraction को फॉलो करने के लिए हमको यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करना होगा, तो इस सी से होके जाने वाला जो लाइन होगा वो इसका नॉर्मल हो जाएगा। अब यहाँ पे ये डेंसर से रेयरर है तो इस लाइट का बेंडिंग किधर होना चाहिए, अवे फ्रॉम the normal, तो ये away from the normal bend कर जाएगा ये। तो ये पूरा प्रोसेस है दोनों सरफेसेस पे जो इसका refraction हो रहा है। सिमिलरली यहाँ भी वही होता, सिमिलरली यहाँ अब ये जहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो ये इसका focal length. अब हम इतना इस चीज को नहीं दिखाते हैं, इतना इसको दिखाने की आपको जरूरत नहीं पड़ती है class tenth स्टैंडर्ड में, बस जनरली आप जानते हैं कि लाइट को क्या कराना है कि बेंड करा देना है, ये यहाँ तक लाइए, इस लाइन तक, और इस लाइन में लाने के बाद इसको बेंड कराइए।
ये बेंड किया। फिर अगर हम लोग concave lens में बात करते हैं तो कनकेव में भी हम थोड़ा डिस्कस करते हैं इसको कि वहाँ कैसे होता है। इस सरफेस के लिए centre of curvature यहाँ सी टू, इस सरफेस के लिए centre of curvature C one, एक पैरेलल रे principle axis के पैरेलल जाता हुआ लाइन यहाँ पर जब स्ट्राइक करेगा तो ये रेयरर से डेंसर का केस है, और तो हमें उस लॉ को फॉलो करने के लिए नॉर्मल ड्रॉ करेंगे जो सी से होके जाएगा, और यहाँ जाने के बाद ये रेयरर से डेंसर है तो ये थोड़ा सा टुवर्ड the normal झुकेगा, toward the normal, normal की तरफ झुक जाएगा। जब ये यहाँ आता है तो यहाँ पर भी refraction होगा, लेकिन अब केस है डेंसर से रेयरर का, तो हमें यहाँ पे नॉर्मल की जरूरत पड़ेगी। तो ये नॉर्मल हो गया जो सी से होके जाएगा। अब डेंसर से रेयरर जाते समय रे ऑफ लाइट क्या होता है, away from the normal bend कर जाता है, नॉर्मल से दूर की तरफ, तो ये दूर की तरफ बेंड कर जाता है ये। सिमिलरली इस फेस अगर हम एक और लेते हैं तो यहाँ भी ये इस टाइप से और इस टाइप से बेंड करेंगे, तो ये रेस जो है डाइवर्ज हो जाएगा। अब हम इसे इतना नहीं करते हैं, सिंपली इसको अपने स्टैंडर्ड के अनुसार दिखाते हैं कि ये ये रे को यहाँ से ऐसे बेंड कराता है, ये रे को यहाँ से ऐसे बेंड कराता है, तो ये बैकवर्ड मिलेगा जहाँ पे वो ये है, ये पॉइंट principle axis के। अब आते हैं हमारा जो मेन था कि focus किसे कहते हैं। उम्मीद है कि आप लोग इसको खूब अच्छे से समझ रहे होंगे कि ये पूरा प्रोसेस दो सरफेस पर refraction का है, लेकिन हम लोग अपने सुविधा के अनुसार, अपने स्टैंडर्ड टेन के अनुसार इसको हम लोग डायरेक्टली दिखाते हैं कि this type of lens, convex lens, किसी भी रेज को कन्वर्ज करता है, कन्वर्ज करता है एक जगह की ओर, और ये concave lens वो डाइवर्ज करता है, डाइवर्ज करता है। इसको एकदम क्लियर रखे ब्रेन में। और ये प्रोसेस सिंगल नहीं था, ये प्रोसेस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था जो हमने सॉल्व कर लिया, आपको मैंने बता दिया कि ये चीज़ है और ये अब आगे का काम करना है यहाँ। अब आते हैं focus. तो इसके लिए convex lens के लिए it is the point on the principal axis, it is the point on the principal axis. ये पॉइंट कहाँ है? principle axis में। It is the point on the principal axis where the parallel rays और the rays parallel to the principal axis, इसके पैरेलल आने वाला रेज आफ्टर refraction, refraction जानते हैं आपकी बेंडिंग होना है, तो after refraction converger converges at a point, या वो पॉइंट जहां पे parallel rays after refraction converge कर जाएगा, वो convex lens का focus होगा, वो पॉइंट convex lens का focus होगा। क्लियर रहना है। दूसरा, अगर हम लोग डाइवर्जिंग के लिए हम लोग डिस्कस करते हैं तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे तो डाइवर्जिंग lens के लिए या concave lens के लिए parallel rays after refraction seems to be converging at a point, diverging from a point, एक पॉइंट से लगता है कि बाहर की ओर जा रहा है, तो ये जो पॉइंट principle axis का है ये इसका focus कहलाएगा। Definition, the point on the principal axis where the parallel rays after reflection converges. एक concave lens के लिए it is the point on the principal axis where the rays after refraction from this lens, concave lens, seems to be diverged out. This is called focus. एक दूसरा, तो इसके focus कितने होंगे? ये दो focus के होते हैं। अगर ये रेज हमने इधर से लिया होता, अगर ये रेज हमने इधर से लिया होता, सपोज that इधर से, तो इस केस में इसका डाइवर्जिंग यूं होता, ये डाइवर्जिंग होता, तो एक focus यहां भी आता। अब चूंकि हमारे पास ये बाय convex lens है तो हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे कि एफ वन कौन है और एफ टू कौन है, प्रिंसिपल कौन है या प्रिंसिपल कौन नहीं है, इसके डिस्कशन की जरूरत आपको नहीं है, जो भी lens लेंगे, क्योंकि ये डबल convex lens है, इसके दोनों focal length सेम होंगे क्योंकि दोनों radius of curvature सेम थे। उसी तरह से यहाँ भी अगर इधर से रेज लेते हैं हम, पैरेलल रेज इधर से लेते पैरेलल रेज, तो ये ऐसे डाइवर्ज होता और इसके लिए तब focus यहाँ कहीं मिलता। तो इसमें भी एक एफ वन और एक एफ टू होने की संभावना है। अगर सरफेसेस का कर्वेचर जो आपने चूज किया है, जो गोला आपने चूज किया था, जो स्फीयर आपने लिया था, वो अगर डिफरेंट रेंज का होता तब ये डिफरेंट हो जाते हैं। लेकिन अभी चूंकि ये डबल concave lens है तो यहाँ ये दोनों focus को हम सिर्फ एफ से डिनोट कर लेंगे, या अपने कन्वीनियंस के अनुसार एफ वन या एफ टू कर सकते हैं। सपोज that इसको हम एफ वन कर लिए, इसको एफ टू, लेकिन ध्यान रहे कि यहाँ एफ वन एफ टू आपका बराबर है। बाईफोकल होता, दो अलग अलग focus के होते, तब ये हम लोग अलग अलग लेते, लेकिन दोनों का यहाँ सेम है। Next, focal length, focal length. तो focal length, it is the distance of the focus from the optical centre. This is the optical centre. तो यहां से जो ये डिस्टेंस या यहां से जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंसेस आपके focal length कहलाएंगे। इसको आप स्मॉल एफ से डिनोट करेंगे। अगर अलग अलग है तो एफ वन एफ टू कर देंगे, नहीं तो एफ ही रखेंगे। इसका वैल्यू को आप एफ ही रखिएगा। यहाँ भी आपका ये एफ और एफ, एफ हम इसलिए चूज कर रहे हैं कि हमने इस दोनों कर्वेचर को सेम रखा है, दोनों रेडियस सेम है, तो दोनों focal length सेम हो जाएगा। Next point, Relation between relation between R and F. तो आपको इसे प्रूफ नहीं करना है, बस जनरली आपको याद रखना है कि जो focus आता है, जो focus आएगा वो Optical Centre और centre of curvature का मिड पॉइंट होता है। Optical Centre और centre of curvature का मिड पॉइंट होता है। सिमिलरली इधर भी आपका ये आएगा, तो जो मिड पॉइंट होता है इसका मतलब ये आर को, radius of curvature को ये दो पार्ट में डिवाइड करता है, यानी यहाँ पे यहाँ ये आर बाई टू और ये आर बाई टू। आप जानते हैं कि Optical Centre से focus की दूरी को आप focal length कहते हैं, तो एफ इक्वल टू आपको क्या मिलता है, आर बाई टू, या आर इक्वल टू आप लिख सकते हो टू एफ। इसको नोट कर लीजिए, इसको आप नोट कर लीजिए। अब आते हैं image formation by lens. Image formation by lens. One more thing, aperture. Aperture कहते हैं, आप जब lens को आप देखेंगे तो वो इस टाइप का दिखेगा या इस टाइप का दिखेगा। आपको दिखाया जाता है इस तरह से, ट्रांसवर्स दिखाया जाता है, लेकिन आप क्रॉस सेक्शनली देखेंगे तो ये इस टाइप का होना चाहिए। कनकेव में ये धंसा हुआ होगा, बीच वाला पार्ट, और किनारा थोड़ा मोटा होगा, लेकिन कन्वेक्स में ये बीच का मोटा होगा और किनारा आपका पतला होगा। तो जब आप lens को अपने हाथ पे लेके देखेंगे तो lens कुछ इस तरह दिखेगा और या इस तरह दिखेगा, लेकिन आप डायग्राम जब बनाते हैं कॉपी में या बोर्ड पे तो ये इस टाइप से या इस टाइप से दिखता है। तो सिम इजीली आपको समझ में आता है कि कौन सा कनकेव है और कन्वेक्स है। Image formation by convex lens. तो convex lens से इमेज फॉर्मेशन देखते हैं, आपने नोट कर लिया इसे। Image formation by convex lens देखते हैं। अब ये इमेज फॉर्मेशन convex lens, तो इमेज के डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन हो सकते हैं, इमेज के डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन हो सकते हैं। बिफोर डिस्कसिंग आपको फिर से एक बार याद दिलाता हूं कि रेज अगर वर्चुअली कहीं इंटरसेक्ट करते हैं तो इमेज जो बनता है, रेज अगर कहीं वर्चुअली इंटरसेक्ट करते हैं तो इमेज जो है वो वर्चुअल इमेज बनता है। और अगर रेज आफ्टर reflection refraction अगर रियली में इंटरसेक्ट करते हैं कि रेज ही जाके ओरिजिनली इंटरसेक्ट कर जाते हैं, तो वहां जो इमेज बनता है वो इमेज आपका रियल इमेज होता है। एक चीज आप याद रखिए। दूसरा, रियल इमेज हमेशा आप पर्दे पे ले सकते हैं, वर्चुअल को आप पर्दे पे नहीं ले सकते हैं। तीसरा, रियल इमेज आपका हमेशा इन्वर्टेड बनेगा, यानी उल्टा। अगर आपने ऑब्जेक्ट को ऐसे रखा है तो उसका इमेज न्यू फॉर्म होगा, यानी इन्वर्टेड बनना है। और वर्चुअल इमेज हमेशा सीधा बनता है। तो अब आते हैं इमेज फॉर्मेशन में। नंबर एक, इमेज पोजीशन, ऑब्जेक्ट पोजीशन। आप ऑब्जेक्ट को कहां रख रहे हैं? नंबर एक, इमेज कहां बनेगा, यानी इमेज पोजीशन, साइज क्या होगा और Nature क्या होगा। मैं पहले ही बोल चुका हूं, इसे आपको रटने की जरूरत नहीं है, इसे रटा जाता था पहले, लेकिन अब आप सिर्फ डायग्राम अगर आप क्लियरली बनाना जानते हैं, अगर एक्यूरेटली नीटली अगर आप डायग्राम बना सकते हैं तो आप विद हाफ मिनट में, थर्टी सेकेंड में आप उसका आंसर दे सकते हैं। तो पहला है एट इंफिनिटी, एट इंफिनिटी। दूसरा object beyond C one, C one या टू एफ वन भी कहते हैं, दिखाएंगे कि कैसे ये नाम है। तीसरा object at C one, object at C one. इसके लिए भी हम लोग पहले लिख लेते हैं image position, size and nature, image position, size, image position, size and nature. तो सबसे पहला है एट इंफिनिटी। ये इंफिनिटी का नोटेशन है, आप वर्ड में भी देख सकते हैं इंफिनिटी। तो lens आपके पास है convex lens, आप पहले उसको ड्रॉ कीजिए। convex lens आप ड्रॉ कर लीजिए। Convex lens, convex lens draw करते ही सबसे पहले Optical Centre को मार्क कीजिए। दूसरा convex lens, बहुत बच्चों को परेशानी होती है lens बनाने में, इसलिए इसको प्रैक्टिस करें, घर में बार बार प्रैक्टिस करें। आप प्रोटेक्टर से लेकर के पहले बना ले, उसके बाद उसको हाथ से फ्री हैंड आप उसको ड्रॉ कीजिए, उसके ऊपर आप धीरे धीरे उसको सीख जाएंगे। दूसरा फिर convex lens बना लिए, इसका Optical Centre को मार्क किए, यहाँ भी convex lens बनाए और Optical Centre को मार्क कर लिया।
आपको principle axis ड्रॉ करना है। नेक्स्ट आपका जो है principle axis, तो हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कीजिए, आपका principle axis ड्रॉ हो जाएगा। ये principle axis, ध्यान रहे principle axis को जाना है Optical Centre से होकर के, Optical Centre से होकर के जाएगा। तो यहाँ भी principle axis आपने ड्रॉ कर दिया, ये Optical Centre. अब चूंकि आप यहाँ जो class 10 में आप फिर ध्यान रखिए कि ये डबल कन्वेक्स है, तो आपका जो सी होगा एक इधर होगा और एक इधर होगा, तो यहाँ पे आप एक मार्क कर लीजिए सी, और इतने ही डिस्टेंस पे, एग्जैक्टली इतने ही डिस्टेंस पे आप स्केल का यूज कीजिए, इतने ही डिस्टेंस पे एक और सी मार्क कीजिए जो इस फेस का centre of curvature है और ये सी इस फेस का है, तो आप इसको सी वन कर लीजिए, इसको सी टू कर लीजिए। अब दूसरा, इन दोनों के मिड पॉइंट पे आपका focus आ जाएगा, तो ये एफ वन हो जाएगा और इधर इन दोनों के मिड पॉइंट पे एफ टू। आप जानते हैं कि ये डिस्टेंसेस सेम है सब जगह से। नेक्स्ट, अब आप ऑब्जेक्ट जब इंफिनिटी पे रखते हैं तो रेज आपको सिलेक्ट करने हैं। इंफिनिटी पे ऑब्जेक्ट है तो दो रेज उसके हेड से आप ले सकते हैं parallel to the principal axis, तो ये parallel to the principal axis आएंगे। और आप जानते हैं कि जो रेज पैरेलल आते हैं principle axis के, वहां वो कहां कन्वर्ज होते हैं, focus पे। ये focus पे आके कन्वर्ज हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि इमेज कहां बन रहा है, जहां वो इंटरसेक्ट करेंगे, तो इंटरसेक्ट वो कहां पे कर रहे हैं, एफ टू पे। तो इमेज पोजीशन हो गया एफ टू, यानी कि सेकंड focus पे, दूसरे साइड वाले focus पे। साइज क्या हो गया, चूंकि यहाँ ऑब्जेक्ट बहुत बड़ा था लेकिन यहाँ साइज बहुत छोटा हो गया, यानी कि पॉइंट साइज। नेक्स्ट हो गया पॉइंट साइज। और Nature, Nature चूंकि ये रियल है, रेज जो है कन्वर्ज कर रहे हैं एक ही पॉइंट पे, और रियल रेज जो रिफ्रैक्ट हुए थे, जो बेंड हुए थे, वो कन्वर्ज हुए, तो इमेज आपका रियल बना। और रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होता है, रियल एंड इन्वर्टेड। सेकेंड है object beyond C one, that is two F one. तो आप जानते हैं कि इस साइड आप जो लेते हैं, यहाँ एक सी वन लेते हैं और इतने ही डिस्टेंस इधर आप सी टू लेते हैं, और इसको टू एफ वन इसलिए कहा गया कि ये एफ वन से डबल डिस्टेंस पे है, एफ वन से ये डबल डिस्टेंस पे है, तो इसका नाम टू एफ वन भी रखते हैं। नेक्स्ट उसी तरह यहाँ सी टू है, यहाँ इसके मिड पॉइंट में एफ टू आएगा, तो इसका नाम टू एफ टू रखते हैं। तो कंफ्यूज नहीं करना है, कभी कभी आपको ये टू एफ टू दे दिया मतलब वो सी टू की बात कर रहा है। ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड सी वन रखना है, बियॉन्ड सी वन, तो ये beyond C one, beyond C one है तो ये parallel to the principal axis एक रे लेंगे, और जानते हैं जो पैरेलल है उससे आपको कहां से ले जाना है, focus से होते हैं, तो ये हमने focus से होते हैं। और दूसरा एक Optical Centre से जाएगा उसके सिर से होते हुए, तो यहां से एक Optical Centre से लेकर जाएंगे। ध्यान रहे कि यहाँ जो ऑप्टिकल Optical Centre से है वहां पे कोई बेंडिंग नहीं होती है, बल्कि आ, कुछ इस टाइप का जाता है। आप इसको थोड़ा सा देख लीजिए। जब Optical Centre से कोई रे जाता है तो थोड़ा सा ये बेंड करता है यूं ऐसे, और फिर ये पैरेलल हो जाता है। लेकिन ये ये जो डिस्प्लेसमेंट है जिसको हम लोग लेटरल डिस्प्लेसमेंट पढ़े थे, ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट इतना नेग्लिजिबल है कि ये ट्रेस नहीं होता है, इसलिए इसको हम लोग लगभग लगभग सीधा ही ले जाते हैं, इसके स्ट्रेट ले जाते हैं। तो ये आप ध्यान रखिए कि Optical Centre से जाने वाले लाइन जो भी रे है उसका कोई refraction नहीं होना है, वो एकदम सीधा निकल जाएगा, उसको आप सीधा ले लेंगे। तो यहां से आप इसको सीधा ड्रॉ कीजिए। अब आपने अगर ड्राइंग अपना एग्जैक्ट बनाया तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, एवरीथिंग अवेलेबल है। आपका इमेज यहां बना, तो आप लिख सकते हैं इमेज पोजीशन, तो पता कीजिए, तो सी टू और एफ टू के बीच में, या एफ टू या टू एफ टू के बीच में भी बोल सकते हैं। तो between C two and F two, यानी दूसरे साइड में, नेक्स्ट साइड, आपने ऑब्जेक्ट साइड को वन रखा है दूसरे साइड पे, इसलिए यहाँ पे C two F two mention कीजिए, तभी पता चले कि दूसरे साइड। अगर सी वन एफ वन कर देंगे तो इधर, जो कि गलत हो जाएगा। साइज आप देख सकते हैं मैंने ऑब्जेक्ट इतना बड़ा लिया था लेकिन इमेज छोटा बना है, इससे ये छोटा बना है, तो स्मॉलर स्मॉलर। और नेचर रियल रेस कटे हैं तो रियल रियल, और देख सकते हैं साफ साफ आपको दिख रहा है कि इन्वर्टेड है, इसका सेव यहां आ गया और जहां था principle axis पे, यानी ये इन्वर्ट हो गया, तो रियल और इन्वर्टेड इन्वर्टेड। नेक्स्ट आते हैं ऑब्जेक्ट एट सी वन। तो सबसे पहले आप ड्राइंग बनाएंगे, ये आप सी वन रख लीजिए, इतने ही डिस्टेंस पे सी टू रख लीजिए principle axis पे, यहां आपका एफ टू और ये सॉरी ये एफ वन और ये एफ टू। आप सी पर ऑब्जेक्ट को रखिए, पैरेलल है जो जाएगा वो। अब दो ही रे सिलेक्ट करेंगे उसके सिर से, ऑब्जेक्ट के सिर से दो ही रे सिलेक्ट करेंगे, तो एक तो पैरेलल लेके जाएंगे और उसको एफ से होके क्रॉस कराएंगे, ये एफ से निकल जाएगा। और दूसरा आपको कहां से लेके जाना है, Optical Centre से, तो इसको आप Optical Centre से लेके जाइए, ये देखिए एकदम एग्जैक्टली कट गया और साइज भी लगभग लगभग सेम है। तो आपके पास इमेज का पोजीशन क्या हो गया, सी टू पे, that is two F two भी बोल सकते हैं इसको। Size same size same size. Next nature तो रियल है, अब बताने की जरूरत नहीं है, अब रियल है तो इन्वर्टेड है।
चॉइस करेंगे और उस अमाउंट चॉइस हो रहा है,
नेक्स्ट पोजीशन हो सकता है number three, object between C one and F one, C one and F one.
कर रहे हैं पैसा
फिर बता रहा हूं कि सी वन को टू एफ वन भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट है, इसके बाद नंबर फोर में हम डिस्कस करेंगे object at F one, at F one, और लास्ट जो हम लोग डिस्कस करेंगे फिफ्थ में, object between between F one and optical centre. तो एक एक कर देखते हैं। सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्ट को सी वन और एफ वन के बीच रखते हैं, यानी यहां रखते हैं। तो जब आप ऑब्जेक्ट को सी वन एफ वन के बीच रखते हैं तो एक लेंगे पैरेलल रे, आप इसको इरेज कर दीजिए,
प्रोडक्ट मेथड। अगर
एक आप इसके सिर से लेंगे जो पैरेलल होगा और वो हमेशा एफ टू से होकर निकलेगा, और दूसरा जो है वो Optical Centre से जाएगा, तो ये Optical Centre से।
अमाउंट का अलग अलग
अब आप इजीली बता सकते हैं कि जब आपने ऑब्जेक्ट को सी वन और एफ वन के बीच रखा, सी वन और एफ वन के बीच रखा, तो आपका जो इमेज है वो बियॉन्ड सी टू बन गया, सी टू से दूर की ओर बन गया। तो आप सीधा लिखिए beyond C two, beyond C two.
लेकिन दूसरा Product method,
जरा रिकॉल कीजिए कि जब आपने बियॉन्ड सी टू रखा था तो between C and S, beyond C रखा था सी वन, तो between C one and C two, C one and C two and F one बना था। लेकिन जैसे अब ये इन्वर्ट होना शुरू हो गया, आप जैसे जैसे इधर आएंगे इमेज दूर होता चला जाएगा। Next, object beyond at F, object at F one, object at F one, इसको थोड़ा इरेज करते हैं
ये फॉर्मूला होगा और इस तरह से हम लोग फाइंड कर सकते हैं।
और फिर से lens को ड्रॉ किए, Optical Centre लिए, principle axis ड्रॉ किए, सी वन को ड्रॉ किए, इतने ही डिस्टेंस पे सी टू लिए, फिर एफ वन को mark किए, F two को in between mark किए, और जब ये focus पे रखे ऑब्जेक्ट को, दो रेज लेने हैं, एक parallel to the principal axis ये, और ये जाएगा एफ टू से होके, नेक्स्ट है एक ये जाएंगे आपका एफ से, ये देखिए ये दोनों पैरेलल हो गए, और पैरेलल हो गए तो ये कटेंगे जाके इन्फिनिटी पे।
लेकिन इसको और भी अच्छा ये On thirty first March two thousand eighteen, year यहाँ पर एक अप्रैल दस दो हज़ार अठारह का साल में और इंटरेस्ट दो हज़ार अठारह
तो जब ऑब्जेक्ट अपने इन्फिनिटी पे रखा था तो इमेज focus पे बना था, और जब आप ऑब्जेक्ट को focus पे रखें तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगा। That means image position at infinity, at infinity, size large size, very large,
एक अप्रैल को है। दूसरा दस हजार रुपया निकाल रहा है वो फेक नहीं है, चार हजार है, दूसरा पार्ट में दस हजार है।
very large.
ये मैं बात कर रहा था कि नहीं
Next nature real and inverted, क्योंकि ये आगे जाके यही रेज कटने वाले हैं इन्फिनिटी पे। इन्फिनिटी का मतलब होता है कि काफी दूर, तो जब ये आगे जाके कटेंगे तो रियल ही कटेंगे, इसलिए इमेज रियल एंड इन्वर्टेड होगा। Last one, object between object between
निकाला गया के एंड में निकाला।
F one and O, यानी कि ऑब्जेक्ट को optical centre और focus के बीच में रखते हैं तो क्या होता है। फिर से हम इसकी ड्राइंग को बनाएंगे।
अप्रैल में इसके बीच दो महीने का फर्क है।
आप convex lens ड्रॉ किए,
महीने का फर्क है क्या? ये भी नहीं होगा।
फिर देखिए optical centre, principal axis, C one को मार्क किए, सेम डिस्टेंस पे सी टू को मार्क किए, एफ वन को मार्क किए, एफ टू को मार्क किए।
अगला वाले पैसा छह हजार निकाला है और एक जनवरी दो जून जुलाई अगस्त निकाला, यानी यहाँ पर
अब ऑब्जेक्ट को यहाँ रखते हैं between F one and optical centre.
के बाद निकाल रहा है, चार हजार निकाल रहा है,
एक रे पैरेलल लेंगे जो जाएगा एफ टू से होके गया, और दूसरा डायरेक्ट निकल जाएंगे वो
छह हजार निकाल रहा है। जब ऐसा होगा
ओ से होके। ये आगे नहीं कटने वाले हैं क्योंकि ये डाइवर्ज हो रहा है, तो हम इसको क्या करते हैं कि इसको बैकवर्ड ड्रॉ करेंगे। इसको जब बैकवर्ड ड्रॉ करेंगे तो ये बैकवर्ड में कहीं वर्चुअली इंटरसेक्ट करने वाला है
फॉलो करते हैं। आगे हम लोग देखते हैं
यहाँ। अब देखिए image on the same side, position नहीं बताएं कि सी पे बन गया या ये, on the same side,
पहला हम लोग देखते हैं
on the same side,
फाइंड करने
जिधर ऑब्जेक्ट, जिस साइड में ऑब्जेक्ट को रखे थे। Size, size bigger, bigger
तो इंटरेस्ट वो thirty first March
and nature. आप देख सकते हैं कि रेज वर्चुअली इंटरसेक्ट किए हैं, और वर्चुअल इंटरसेक्शन से जो इमेज बनता है वो वर्चुअल इमेज होता है।
और एक बाहर के ड्राइंग
वर्चुअल इमेज।
अगर ऐड कर दिया जाए तो
अब वर्चुअल इमेज में आप और भी क्या देखते हैं कि वर्चुअल इमेज हमेशा सीधा होता है, तो सीधा को हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं इरेक्टेड। वर्चुअल आभासीय, रियल वास्तविक, इमेज प्रतिबिंब, ऑब्जेक्ट बिंब, इरेक्टेड सीधा, इन्वर्टेड उल्टा, refraction अपवर्तन।
चाहे तो बारह
अब इस केस का एक बहुत बहुत ही विशेष इंपॉर्टेंस है कि हम लोग जो जनरली lens यूज करते हैं किसी किताब उताब को या छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए, या सुनार के दुकान में जो आंख पे लगा करके या घड़ी वाले जो आंख पे लगा करके यूज करते हैं, वो इसी थ्योरी को, इसी प्रिंसिपल को अप्लाई करते हैं। उनके पास जो lens होता है वो ले, उस lens का focal length कुछ ज़्यादा होता है और वो lens वो जिस चीज़ को पढ़ना चाहता है या जिस छोटी चीज़ को वो देखना चाहता है उसको वो optical centre, उस lens के ऑप्टिकल सेंटर और focus के बीच ले आता है। तो बनने के बाद उसका जो वर्चुअल इमेज बनता है वो बड़ा और सीधा बनता है। दूसरे किसी केस को नहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि आपका इन्वर्टेड हो जाएगा, यानी कि आप जो भी लिखेंगे वो इन्वर्टेड दिखना शुरू हो जाएगा। बी है तो ये बी इस टाइप से दिखना शुरू करेगा इन्वर्टेड, तो आपको पढ़ने में कठिनाई होगी। तो आपको याद रखना है कि जो सोनार है या कोई और भी है जो इस तरह के lens का, convex lens का एज ए मैग्नीफायर यूज करता है, जैसे घड़ी साज हो गए, तो वो इसी प्रिंसिपल का यूज करता है। convex lens का use as a simple microscope भी बोलते हैं या as a magnifier. Convex lens का यूज सिंपल माइक्रोस्कोप ये वर्ड यूज करेंगे या एज ए मैग्नीफायर यूज करेंगे। मैग्नीफायर के केस में कौन सा प्रिंसिपल यूज होता है? मैग्नीफायर के केस में ऑब्जेक्ट को ऑप्टिकल सेंटर और focus के बीच में रखा जाता है, तो उसका वर्चुअल, इरेक्टेड और इनलार्ज, सबसे बेहतर है कि हमको बड़ा करके देखना था तो इनलार्ज सीधा इमेज बनता है। इसी प्रिंसिपल को हम लोग यूज करते हैं मैग्नीफायर में। नेक्स्ट आते हैं हम लोग image formation by concave lens.
Date क्या है? जनवरी फर्स्ट, तो जनवरी से लेकर इतने मार्च तक तीन महीना हो रहा है।
Concave lens, image formation by concave lens. इस concave lens में ड्राइंग थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपका बन, बनना शुरू हो जाता है क्लियर और साफ सुथरा।
ऑन ये तीन से चार मिनट का ड्राइंग जो होगा होगा।
Concave lens
sixteen hundred
जिसका बीच में धंसा हुआ होता है ये,
सोलह सौ साठ रुपया टोटल इंटरेस्ट
तो हमने एक concave lens बना लिया। मार्क करेंगे सबसे पहले Optical Centre को, ठीक बीच में इसका Optical Centre को मार्क करेंगे।
लोगों ने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि अगर का lens फाइंड करना हो तो आपको सबसे पहले देखना है कि क्या डेट दिया हुआ है।
यहाँ भी बना लेते हैं,
अगर डेट दिया हुआ है तो फिर
यहाँ मार्क कर दिए। फिर यहाँ एक बना लेते हैं
अगर लमसम अमाउंट find कर दिया हुआ बट डेट नहीं दिया हुआ है
concave lens, ये Optical Centre, Optical Centre. फिर ड्रॉ करते हैं principle axis को, principal axis, principal axis and principal axis.
और उसके बाद होगा
फिर मार्क करते हैं इसका centre of curvature को। तो कहीं भी आप मार्क कर लीजिए, ज़्यादा दिक्कत नहीं। तो हम इसका सी वन मार्क कर लेते हैं यहाँ, और इतने ही डिस्टेंस पे सी टू मार्क कर लेते हैं, सी वन
अभी हमने पढ़ा मॉनेटरी ड्राइंग्स कैसे हम लोग फार्मूला अप्लाई करें। लेकिन उसी वीडियो में मैंने बताया था कि अगर ड्राइंग्स का अमाउंट सेम और सिमिलर नहीं होगा, यूनिफॉर्म समय में नहीं होगा, एक दूसरे नहीं होगा, और आदमी का जो समय के बीच गैप
इतने ही डिस्टेंस पे आप सी टू मार्क कीजिए, सी वन सी टू। अब object at infinity, at infinity, अब इंफिनिटी है तो ये इंफिनिटी से आप रेज को पैरेलल लेंगे, ये पैरेलल जाएगा, जो रेज है वो पैरेलल जाएंगे।
यानी ड्राइंग्स जो इंटरवल होगा वो भी एक सिमिलर
और आप जानते हैं ये कौन सा lens है, डाइवर्जिंग lens, ये रेज को डाइवर्ज करता है। तो पैरेलल रेज जो डाइवर्ज होता है वो इस तरह से डाइवर्ज होता है कि focus से जाता है।
सिंपल इंटरेस्ट मेथड से या तो दूसरा प्रोडक्ट मेथड से। सिंपल मेथड से डायरेक्टली निकालेंगे, तीन बार ड्राइंग तीनों बार के ड्राइंग अलग अलग निकाला गया और सबको add कर देते हैं।
अब आप इसको बैकवर्ड ड्रॉ कीजिए तो एकदम ठीक मिड पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट करेगा इसके और इसके, तो ये focus पे बना एफ वन पे। तो image position at F one, at F one first side पे जो पहला उसका focus पड़ता है, दूसरे साइड एक तो एफ टू है, तो इसका एफ वन पे, तो एट एफ वन, ये एफ वन बोलते ही वो समझ जाता है कि ये उसी साइड में का focus पे बनेगा जिधर ऑब्जेक्ट को रखा गया।
इसी एग्जांपल को अगर हम लोग
तो ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड वाले फेस पर था, तो एफ वन भी लेफ्ट साइड पर है, ये क्लियर हो जाता है। साइज, पॉइंट साइज काफी बड़ा था, यहाँ पे ये पॉइंट साइज बनेगा, तो पॉइंट साइज, Nature, Nature चूंकि रेज रियली तो इधर चले गए हैं, उसको वर्चुअली बैकवर्ड ड्रॉ करने के बाद ये मिला है, इसलिए वर्चुअल। अब वर्चुअल है तो फिर ये इरेक्टेड,
इसके लिए सबसे पहले हम
सीधा। नेक्स्ट है, सेकंड है object, object beyond C one, beyond C one यानी कि ऑब्जेक्ट को आप यहां रखते हैं सी वन से दूर, तो आपको पता है कि दो ही रेज लेने हैं, एक रे आप parallel to the principal axis लेंगे, और ये जो parallel to the principal axis है ये focus से होकर पार होता है, ये focus से जाएगा, और दूसरा जो रेज आपको लेना है वो optical centre, अब यहाँ जो इंटरसेक्शन बना दोनों का यहाँ पे, अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट होगा कि सर बोलते हैं कि जब वर्चुअल रेज इंटरसेक्ट करेंगे तो वर्चुअल इमेज, और जब रियल इंटरसेक्ट करेंगे तो रियल इमेज। तो यहाँ कौन सा इमेज बना, एक वर्चुअल है एक रियल है। तो वर्चुअल और रियल अगर होता है एक एक, तो ये दोनों ही मिलकर के ये वर्चुअल इमेज ही है, ये वर्चुअल इमेज ही है। और कहाँ बना इसको बताने की जरूरत नहीं है आपको, आप सिर्फ बोलिए on the same side, on the same side या between O and F one, on the same side ये भी बोल सकते हैं। स्मॉलर साइज का बना, कैसा बना, स्मॉलर बना, between F one and O बना। अगर आप सेम साइड भी बोलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है object at C one, object at C one. तो जब आप सी वन पे रखेंगे, इसका ये एफ वन होगा और ये एफ टू, यहां पे रखते हैं दो रेज, एक parallel to the principal axis जो focus से होके जाएंगे, एक Optical Centre से होके जाएगा। तो अगेन ये इमेज वहीं फॉर्म होता है between F one and O. Her case में इसमें इमेज यही बनेगा एफ वन और ओ के बीच में। तो आप लिखेंगे on the same side between O and F one, size smaller, nature virtual, this is virtual ray and this is the real ray. तो इसके इंटरसेक्शन से ये वर्चुअल बनेगा। Next object between between C one and F one, C one and F one. तो जब आप ऑब्जेक्ट को C one and F one के बीच में रखते हैं, आप फिर ऐसे ले जाइए, अगेन ऑब्जेक्ट का फॉर्मेशन जो है वो एफ वन ओ के बीच में आएगा, वर्चुअल बनेगा। एट एफ वन रखिए, at F one object at F one, at F one. तो एट एफ वन के लिए हम थोड़ा सा ड्राइंग को ठीक करते हैं या दूसरी ड्राइंग बनाते हैं। ये बन गया concave lens, optical centre C one, C two, F one, F two, object position at F one, यानी कि हम यहाँ रखते हैं, ये यहाँ से जाएगा और इसको आप फिर ले जाएंगे focus से होकर, ये डाइवर्ज होगा लेकिन लगेगा कि focus से होके जा रहा है। फिर इसको आप एक Optical Centre से ले जाइए तो intersection again between F one and O बनता है। Virtual image, object position O and F one and virtual and erect. Last one, अगर आप इसको between F one and O रखते हैं, जनरली ये केस पूछा नहीं जाता है, तो अगर बिटवीन एंड ये रखते हैं तो ऑप्टिकल इसको बैकवर्ड ड्रॉ कीजिए तो ये फिर वही बनेगा। तो फाइनली आपने यही सीखा कि concave lens के केस में आपका जो इमेज है हमेशा ओ और एफ वन के बीच बना, वर्चुअल बना और इरेक्टेड बना है। अब हम लोग देखते हैं इसके formulas, lens formula. Lens formula पढ़ने से पहले हम लोग साइन कन्वेंशन देखना है। साइन कन्वेंशन ध्यान रहे, मिरर के साइन कन्वेंशन और lens के साइन कन्वेंशन में जरा भी डिफरेंस नहीं है। फिर भी एक बार रिकॉल कराता हूं कि आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम जानते हैं जिसमें आपके चार क्वाड्रेंट होते हैं, quadrant one two three four, जिसमें ये एक्स एक्सिस होता है, ये एक्स डैश एक्सिस होता है, ये आपका वन टू थ्री यानी ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस कहलाता है, यहाँ minus one minus two minus three, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस है, यहाँ ये one two three minus one minus two minus three, this is negative y axis, y dash. अब इसमें से हम लोग जानते हैं कि उस समय हम लोगों ने मिरर को यहाँ रिप्लेस कर दिया था, अब lens के लिए हम lens को यहाँ पर रिप्लेस करेंगे और इस तरह से रिप्लेस करेंगे कि ऑब्जेक्ट साइड जो है वो इधर हो, नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ, यानी ऑब्जेक्ट हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ हो जाए। तो हम lens को ऐसे प्लेस करेंगे, इस तरह से प्लेस करेंगे कि optical centre is इसका ओरिजिन कंसाइड करे। अब जो भी डिस्टेंसेस इधर मेजर करेंगे, जो भी डिस्टेंसेस इधर मेजर करेंगे वो नेगेटिव है, इधर जो डिस्टेंसेस मेजर करेंगे वो पॉजिटिव। अगर अपर डायरेक्शन में कोई हाइट मेजर करेंगे, इसको हाइट कहते हैं, अगर हाइट में मेजर करेंगे ऊपर की तरफ तो पॉजिटिव, और अगर इधर करेंगे तो नेगेटिव। जैसे ये अगर हमने मेजर किया तो ये नेगेटिव, इसका एच जो आएगा, एच डैश जो आएगा वो नेगेटिव आएगा। लेकिन अगर यहाँ ऐसे अगर हमने इस हाइट को मेजर किया तो ये पॉजिटिव होगा, क्योंकि ये वाई एक्सिस के डायरेक्शन में है और ये वाई डैश डायरेक्शन में है। ये डिस्टेंस अगर मेजर किए तो नेगेटिव और ये डिस्टेंस मेजर किए तो पॉजिटिव, तो डिस्टेंसेस दे सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए, तो इसको ध्यान रखना है। फिर बता रहा हूं, अगर concave lens को लाके रखना है तो फिर ऐसे रख सकते हैं। अब आप इसका ओरिजिन और lens का optical centre को कंसाइड करा देंगे। ऑब्जेक्ट साइड हमेशा एक्स डैश फेसिंग होगा, यानी नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ फेस करेगा। आई और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हम लोग convex lens के लिए जो इफेक्टिव focus लेते हैं वो सेकंड साइड वाला, यानी एफ टू को लेते हैं।
Convex lens के लिए दो focus थे, एक एफ वन और एक एफ टू, तो हम लोग इधर वाले को लेते हैं, इसको लेते हैं, आप इसको F से रख सकते हैं। तो अब आप सिंपली जान सकते हैं कि जब भी हमको convex lens के लिए focal length चूज करना होगा तो ये ये वाला F नहीं, ये F नहीं, ये यूज में नहीं आता है, वो सेकंड साइड वाला यानी एफ टू तक का डिस्टेंस आता है। इसलिए जब इसको जैसे आप यहाँ रखेंगे तो ये F इस डायरेक्शन में पड़ेगा तो वो पॉजिटिव आएगा, ये पॉजिटिव आएगा। इसको आप अलग से याद रखिए। चूंकि दो focal length है तो दो focal length में से कौन सा focal length हमें यूज करना है, तो convex lens के केस में सेकंड focal length जो दूसरे साइड वाला है, ऑब्जेक्ट से दूसरे साइड वाला। अगर ऑब्जेक्ट इधर रखते हैं तो इस साइड वाला, ऑब्जेक्ट जिस साइड रखे हैं वो वन है, ऑब्जेक्ट साइड अगर हम ऑब्जेक्ट को इधर रखते हैं तो फिर हमारा focus ये आएगा focal length, लेकिन उस केस में फिर हमारा ये एक्सिस चेंज कर जाएगा, तब भी ये एफ पॉजिटिव ही आएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि ऑब्जेक्ट को किस एक्सिस पर रखना है, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखना है। क्लियर। दूसरा concave lens. Concave lens के लिए एक सी वन होता है, एक एफ वन होता है, यहाँ एफ टू है और यहाँ सी टू है। तो हम जानते हैं कि concave lens के लिए अगर ऑब्जेक्ट यहाँ रखते हैं तो इसका डाइवर्जिंग पॉइंट एफ वन बनता है, यानी कि ऐसे जाता है, ये डाइवर्जिंग पॉइंट ये बनता है। तो हमें इस focus को चूज करना पड़ेगा। जब हम लोग डिफाइन कर रहे थे convex lens के लिए तो इसका कन्वर्जिंग पॉइंट focus कहे थे और इसका डाइवर्जिंग पॉइंट। तो ऑब्जेक्ट रखते ही इसका डाइवर्जिंग पॉइंट ये बनता है, अगर इधर ऑब्जेक्ट रखते हैं तो डाइवर्जिंग पॉइंट ये बनता, तो वैसे केस में ये focus, और ऐसे केस में अगर यहाँ पे रखे हैं ऑब्जेक्ट इधर है तो डाइवर्जिंग पॉइंट ये बना, तो ये। और ऑब्जेक्ट साइड हमेशा नेगेटिव आता है। हम जानते हैं कि जब भी हम प्लेस करेंगे उसको इस कोऑर्डिनेट सिस्टम पे तो ऐसा होना चाहिए कि ये ऑब्जेक्ट एक्स डैश एक्सिस पे आना चाहिए। तो यानी कि ये एफ जो है इस केस में ये एफ इधर आएगा, तो एफ क्या होगा इसका नेगेटिव। इसको ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चूज करना थोड़ा दिक्कत होता है कि कौन सा focus ले, दो focus है तो ध्यान रखिए। convex lens का जो कन्वर्जिंग focus होगा उसको हम लोग लेते हैं, तो ऐसे केस में ये पॉजिटिव, क्योंकि इधर तो ऑब्जेक्ट रखा आपने और ये कन्वर्जिंग बनेगा, तो इस focus को लेंगे तो ऑब्जेक्ट साइड नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया। दूसरा concave lens के लिए ये आप क्या करेंगे, डाइवर्जिंग पॉइंट, जो डाइवर्जिंग focus होगा, तो ऑब्जेक्ट जैसे यहां रखते हैं तो डाइवर्जिंग ये बनता है, तो ये वाला लेंगे, और ये तुम्हारा है तो ये ऑब्जेक्ट साइड में ही आएगा तो ये नेगेटिव होगा। अगर इधर ऑब्जेक्ट रखते तो ये डाइवर्जिंग पॉइंट बनता है, लेकिन ऑब्जेक्ट साइड तो नेगेटिव है, ऑब्जेक्ट साइड नेगेटिव होता है तो नेगेटिव होता है तो ये डिस्टेंस फिर नेगेटिव, यानी इसका focal length आपको नेगेटिव मिलने वाला है। अब साइन कन्वेंशन का यूज करके हम लोग देखते हैं, कि कन्वेक्स कनकेव you, you आपको पता है, इसको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हैं, यानी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कहां से, optical centre से ऑब्जेक्ट पोजीशन तक का जो डिस्टेंस आने वाला है उस डिस्टेंस को हम लोग यू कहते हैं। और ऑब्जेक्ट पोजीशन नाप रहे हैं, इसका मतलब ऑब्जेक्ट की तरफ नाप रहे हैं, तो ये नेगेटिव होना चाहिए, ये भी नेगेटिव होना चाहिए। पहले बता दिए कि ऑब्जेक्ट को आपको कहाँ रखना है, एक्स डैश एक्सिस पर, और एक्स डैश एक्सिस पर जैसे ही वो गया तो वो नेगेटिव काउंट होना है, उसका जो नोटेशन आएगा वो नेगेटिव। भी, अब भी तो हम लोगों ने कनकेव के केस में हर बार देखा कि जो इमेज है ये भी कहलाता है इमेज डिस्टेंस भी, ये हमेशा ऑब्जेक्ट साइड में बना। छह केस हमने बनाए और छह केस में ही ये ऑब्जेक्ट साइड पे ही रहा, बिटवीन एफ एंड ओ रहा था, बिटवीन एफ एंड ओ रहा था ऑब्जेक्ट साइड में, इसलिए इसका भी हमेशा नेगेटिव, कनकेव के केस में हमेशा नेगेटिव। लेकिन कन्वेक्स के केस में पांच केस ऐसे थे जो शुरू के हमने डिस्कस किए, इंफिनिटी से लेके एफ तक, एफ वन तक, वो सब में पॉजिटिव था, पॉजिटिव था क्योंकि इमेज दूसरा साइड बना था। अगर आपको याद है तो एफ तक, यहां से यहां तक एफ तक में हमेशा इमेज यहां बना था, तो ये भी हो गया, और ये जब भी होगा तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन एक केस ऐसा था जब यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखे थे ऑप्टिकल सेंटर और focus के बीच में, तो इमेज यहाँ बना था, तो ऐसे केस में ये क्या होगा, भी नेगेटिव होगा। तो ये कब हुआ, जब रियल बन रहे थे, रियल इमेजेस, जो इधर वाले केस था, इधर जब बना था तो रियल इमेज, और एक केस यानी लास्ट यानी सिक्स्थ केस जो था उस केस में ये वर्चुअल बन गया था, और वर्चुअल बना था तो सेम साइड में बना था, तो उस समय ये नेगेटिव आएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट साइड पर ही आता है, तो नेगेटिव
होगा तो क्या करेंगे,
नेगेटिव ये कब, वर्चुअल केस में।
इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का कैलकुलेशन कैसे करेंगे?
एफ क्या लेंगे, तो कन्वेक्स lens के लिए हमने बताया कि दूसरा साइड जहां रेज कन्वर्ज करते हैं तो कन्वर्जिंग दूसरा साइड वाला था, अदर साइड ऑब्जेक्ट से अदर साइड वाला, तो ऑब्जेक्ट साइड तो नेगेटिव है, ऑब्जेक्ट के अदर साइड वाला पॉजिटिव है, तो एफ इसका पॉजिटिव आएगा और इसका एफ आएगा नेगेटिव आएगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट साइड वाला focus को चूज कर रहा था। आर तो आर तो एफ का डबल होता है, तो जो एफ के लिए साइन है वही आर के लिए भी होगा, तो यहाँ पे ये पॉजिटिव होगा और यहाँ पे ये नेगेटिव होगा। अब आते हैं कुछ फार्मूलाज हैं।
कितना कैपिटल
एक फार्मूला आपने पहले देख लिया, नंबर एक कि r equal to two F. दूसरा lens formula बोलते हैं, थिन lens formula भी बोलते हैं।
अपनी कैपिटल को
Lens formula. Lens formula one by F equal to one by V minus one by U. Mirror वाले फॉर्मूले में और इस फॉर्मूले में डिफरेंस सिर्फ यहाँ है, तो मिरर वाले में यहाँ प्लस लगता है और lens वाले में यहाँ माइनस होता है। F आपको पता है, focal length, V image का डिस्टेंस, U object का डिस्टेंस। अब आते हैं हम लोग number three, linear magnification.
और अगर कोई partner
Magnification formula, magnification formula में आप जानते हैं कि m equal to ratio of image height by object height, ratio of image height by object height, और क्या है m equal to v by u। अब difference v by u form जो डिफरेंस दिखाता है वो ये कि ऑब्जेक्ट मिरर के केस में यहाँ एक नेगेटिव पहले से आया था, यहाँ ये नेगेटिव नहीं है। आप क्लियर हो जाइए कि इसमें मिरर के केस में यहाँ पे ये नेगेटिव था, लेकिन lens के केस में ये नेगेटिव नहीं है, तो ये आपको क्लियर हो गया। अब आते हैं कि real image,
कुछ कुछ पीरियड तक कैपिटल यूज होगा।
real image, real image कैसे डिसाइड करेंगे? तो रियल इमेज आपने देखा कि अगर ये h है और रियल इमेज हमेशा उल्टा बन जाएगा h dash, तो ऐसे केस में m जो है m equal to h dash by h, ये लेस देन जीरो आएगा क्योंकि ये नेगेटिव साइन के साथ आएगा, और ये लेस देन जीरो हुआ, नेगेटिव साइन हुआ, इसका मतलब हम जैसे समझ में आ, हमें m less than zero मिलता है यानी नेगेटिव मिलता है, तो हम जानते हैं कि एक सीधा है, h सीधा है तो h dash उल्टा है, इसलिए वो नेगेटिव आया हुआ है, यानी ये तो नेगेटिव था तो ये लेस देन जीरो आएगा, तो ये हो गया रियल, ये रियल। तो अगर आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि रियल इमेज को आप कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो आप m को कैलकुलेट कीजिए, अगर m आपका लेस देन जीरो आता है तो इमेज रियल है। नेक्स्ट है वर्चुअल। वर्चुअल फिर इसको एक बार समझते हैं, m equal to h dash by h। अब वर्चुअल के केस में इमेज जो है वो सीधा बनता है, यानी अगर आपने ये ऑब्जेक्ट रखा तो इमेज यहां बना और दोनों ही principle axis से ऊपर है, हाइट है, तो ये पॉजिटिव होगा, यानी ये भी पॉजिटिव आएगा और ये भी पॉजिटिव आएगा, यानी ये इस m का पूरा वैल्यू पॉजिटिव आएगा। और पॉजिटिव कहने का अर्थ है कि ग्रेटर देन जीरो। तो अगर आप m को ग्रेटर देन जीरो कैलकुलेट कर लेते हैं तो आप सीधा जानिए कि वहां इमेज आपका वर्चुअल इमेज बना है।
है ही नहीं, आपको नहीं देना है।
कुछ प्रॉब्लम्स आपको मिलेंगे, उन प्रॉब्लम्स में आपको डायरेक्टली कह दिया जाएगा कि image found by the lens is virtual.
जब हमारे पास
तो जैसे वो आपको वर्चुअल कहता है तो आप m को सीधा लेंगे लेस देन यानी नेगेटिव के साथ। m equal to अगर मान लीजिए कि फाइव दिया हुआ है, magnification फाइव दिया हुआ है and the image found is virtual, तो आपको क्लियर रहना है कि ये नेगेटिव आएगा, सॉरी पॉजिटिव आएगा। लेकिन अगर कह दिया कि image found by the mirror is five times the object, तो आपको पता है कि m जो है वो फाइव मैग्नीट्यूड का है, फाइव मैग्नीट्यूड का है and the image is virtual. तो जब इमेज वर्चुअल कहेगा तो वैसे के सॉरी रियल कहेगा तो आप इसको नेगेटिव ले लेंगे। यहाँ इतना ही है। किसी भी फार्मूला को एप्लीकेशन करने से पहले आपको साइन कन्वेंशन का प्रॉपरली यूज करना है। आप साइन कन्वेंशन प्रॉपर तरीके से निकाल लेंगे, उसके बाद कोई भी न्यूमेरिकल्स को आप सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक हम न्यूमेरिकल्स लेते हैं
मैंने क्या बताया, अब पहला, अगर कैपिटल का कोई प्रोविजन नहीं है, interest तो देना ही है।
कि an object of five centimeter is placed
interest on capital का provision है, fix rate, उस पे आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस percent देना है।
in front of a concave lens, कभी कभी इसको आप डाइवर्जिंग lens भी कहेंगे, concave lens of focal length
तो अब यहाँ तीन कंडीशन को अगर करते हैं नहीं, लॉस हो जाता है, loss के केस में capital provision या डीड में है, दिया जाना है,
ten centimeter placed in front of a concave lens of focal length ten centimeter at a distance
interest on capital दिया तो दूसरा मैटर हमारा चल रहा है,
of fifteen centimeter.
Interest on capital.
Find
पहला वाला हम लोगों ने first हमने पढ़ा interest on capital मिलेगा।
nature, image position, image position,
दूसरा केस प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट होगा तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा, but अब
nature and size.
कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल
अब देखते हैं कि इसको आप कैसे पढ़ते हो और कैसे आप इसको नोटेशन में लिखते हो पूरे न्यूमेरिकल्स को,
हम लोग एग्रीमेंट बनाते हैं, यानी
पूरे क्वेश्चन को आपको नोटेशन में। तो an object of size of size five centimeter, that means object का साइज तो आप हमेशा h लेते हैं तो फाइव सेंटीमीटर, और ये चूंकि ऑब्जेक्ट को principle axis से ऊपर रखते हैं तो इसको आप प्लस चूज करेंगे।
एग्रीमेंट के accordingly interest on capital
concave lens, lens क्या है?
या फिर मान लेते हैं कि interest on capital
कनकेव। focal length कितना है? ten centimetre. जैसे ही आपको आया concave lens, तो concave lens में अगर इस साइड ऑब्जेक्ट है तो इधर वाला focus को लेते हैं, यानी ये नेगेटिव आना है, तो आप इसको नेगेटिव रख सकते हैं।
लेकिन
दूसरा है At a distance of fifteen centimetre, that means object का डिस्टेंस को u बोलते हैं, फिफ्टीन सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट साइड ही नेगेटिव होता है तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस ऑटोमेटिकली फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब पहला पोजीशन के लिए तो one by F equal to one by V minus one by U, one by V equal to one by F minus one by plus one by U, ये पूरा एफ के साथ आया ये, और one by F minus ten centimetre
समझो कि एक लाख रुपए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दिया,
plus one by minus fifteen, इसका आप एल सी एम लेंगे तो ये thirty minus three minus two, that means minus five by thirty, that is one by V.
एक लाख रुपया ही होता है
तो v equal to आपको मिलता है
हमारा बिजनेस का फर्म का
माइनस सिक्स सेंटीमीटर, यानी कि ये आपका
कंडीशन में हम लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे हमारे पास प्रॉफिट होगा एक लाख, एक लाख बीस हजार हमारा इंटरेस्ट आ रहा है, एक लाख बीस हजार तो दे नहीं सकते हैं, तो एक लाख को ही हम लोग
माइनस सिक्स सेंटीमीटर। नेक्स्ट अब आते हैं magnification में, m equal to m equal to
capital ratio में पार्टनर्स के बीच बांट देंगे।
v by u। आपके पास v
तीसरा मेथड है, अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को डील में एज ए चार्ज
है आपका माइनस सिक्स और u है आपके पास minus fifteen, minus minus plus, that is equal to two by five, two by five m।
charge against profit,
Positive आया तो पॉजिटिव के लिए आपके पास क्या है, वर्चुअल।
charge का मतलब होता है
पहले ही बता दिए थे कि जैसे ही पॉजिटिव आया तो वर्चुअल, यानी कि ये भी सीधा है, एच भी और एच डैश भी दोनों ही आपका सीधा है, तो दोनों पॉजिटिव लिए तभी ये m positive आया, यानी m greater than zero आया। अब आते हैं लास्ट की साइज क्या हो जाएगा, तो h dash by h equal to two by five, क्योंकि m equal to ये होता है, h dash equal to two by five into h, h dash equal to two by five into five, cancel करेंगे तो टू सेंटीमीटर।
case अगर
आप न्यूमेरिकल घर पे बैठ के ट्राई कीजिए, जितना हो सके आप ट्राई कर सकते हैं। Thank you.